तो फ्रेंड्स आइए देख लेते हैं ऐसे हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में कैसे बोलें। जैसे यहाँ मेरी कोई कदर नहीं है, इस घर में उसकी कोई कदर नहीं है, मिडिल क्लास लोगों की इस समाज में कोई कदर नहीं है। तो जिन हिंदी वाक्यों में हमें बोलना होता है कोई कदर नहीं है, तो ऐसे हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में बोलने के लिए have no appreciation का प्रयोग करेंगे। इसका हिंदी में मतलब होता है कोई कदर नहीं है। इसे सेंटेंस बनाने का रूल है, सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद हैव या हैज में से कोई एक सब्जेक्ट के अनुसार लगाएंगे और फिर लिखेंगे नो अप्रिसिएशन और उसके बाद जो भी अदर वर्ड्स बचेंगे उन्हें लिखेंगे। आपको एग्जाम्पल देखते हैं जिससे कि यह स्ट्रक्चर अच्छे से समझ में आ जाए। पहला एग्जाम्पल है यहाँ मेरी कोई कदर नहीं है। तो इसकी इंग्लिश बनाने के लिए सबसे पहले आप सब्जेक्ट I लिखेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब have लगाएंगे और फिर लिखेंगे नो, उसके बाद अप्रिसिएशन लिखेंगे और फिर यहाँ के लिए हियर लगाएंगे। तो पूरा सेंटेंस होगा I have no appreciation here. अगला सेंटेंस, मेरी इस घर में कोई कदर नहीं है। तो इसकी इंग्लिश होगी I have no appreciation in this house. I have no appreciation in this house. अगला सेंटेंस, पढ़े लिखे लोगों की इस देश में कोई कदर नहीं है। तो इसकी इंग्लिश होगी educated people have no appreciation in this country. Educated people have no appreciation in this country. अगला सेंटेंस, इस समाज में मिडिल क्लास लोगों की कोई कदर नहीं है। तो इसकी इंग्लिश होगी middle class people have no appreciation in this society. Middle class people have no appreciation in this society. अब एक सेंटेंस आपके लिए इसकी इंग्लिश आपको कमेंट बॉक्स में लिखनी है, जो कि है यहाँ ईमानदार लोगों की कोई कदर नहीं है। तो इसकी इंग्लिश आपको कमेंट बॉक्स में लिखनी है। तो फ्रेंड्स आइए देख लेते हैं ऐसे हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में कैसे बोलें। जैसे वो स्कूल कब कब जाएगा, वो आपके घर कब कब आता है, आप उसे कब कब कॉल करते हो। तो जिन हिंदी वाक्यों में हमें बोलना होता है कब कब, तो ऐसे हिंदी वाक्यों को इंग्लिश में बोलने के लिए how often का प्रयोग करेंगे। How often का मतलब होता है कब कब। इसे सेंटेंस बनाने का रूल है, सबसे पहले आप लिखेंगे how often, उसके बाद टेंस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे और फिर जो सब्जेक्ट होगा उसे लिखेंगे और उसके बाद मेन वर्ब लिखेंगे और फिर जो भी अदर वर्ड्स बचेंगे उन्हें लिखेंगे। आप कुछ एग्जाम्पल देखते हैं जिससे कि यह स्ट्रक्चर अच्छे से समझ में आ जाए। पहला एग्जाम्पल है वो आपके घर कब कब आता है? तो इसकी इंग्लिश बनाने के लिए सबसे पहले आप लिखेंगे how often, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब डज लिखेंगे और फिर सब्जेक्ट ही लिखेंगे, उसके बाद वर्ब लिखेंगे जो कि है कम और फिर लगाएंगे टू your house. तो पूरा सेंटेंस होगा how often does he come to your house. इस सेंटेंस में जो आया है कब कब, अगर इसके स्थान पर होता क्या क्या, तो इसके लिए आप how often के स्थान पर what all लिखते, और अगर आता कहाँ कहाँ, तो इसके लिए how often के स्थान पर वेयर ऑल लिखते, और अगर आता कौन कौन, तो इसके लिए आप who all लिखते। अगला सेंटेंस, वो कब कब स्कूल जाएगा? तो इसकी इंग्लिश होगी how often will he go to school. How often will he go to school. अगला सेंटेंस, आप उसे कब कब कॉल करते हो? तो इसकी इंग्लिश होगी how often do you call him. How often do you call him. अगला सेंटेंस, आपके पास क्या क्या है? तो इस सेंटेंस में आया है क्या क्या, तो इसके लिए what all का यूज करेंगे। तो इसकी इंग्लिश होगी what all do you have. What all do you have. अगला सेंटेंस, आप मेरे लिए क्या क्या कर सकते हो? तो इसकी इंग्लिश होगी what all can you do for me. What all can you do for me. अगला सेंटेंस, आप यह पेन कहाँ कहाँ सप्लाई करते हो? तो इसकी इंग्लिश होगी where all do you supply this pen. Where all do you supply this pen. अब एक सेंटेंस आपके लिए इसकी इंग्लिश आपको कमेंट बॉक्स में लिखनी है जो कि है तुम वहाँ कब कब जाते हो? तो इसकी इंग्लिश आपको कमेंट बॉक्स में लिखनी है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।